ओम नमः शिवाय। देखिए, अब हम समझेंगे राशि किसे कहते हैं। चंद्रमा जो है प्रत्येक दिन किसी ना किसी नक्षत्र में रहता है और किसी ना किसी राशि में रहता है। लग्न तो वो स्थान होता है जहां पे लग्न पूर्व दिशा में जो पहला उदित होता है, पूर्वी क्षितिज पे जो पहली राशि उदित होती है उसको लग्न कहा जाता है। लेकिन राशियां तो बारह टाइप की होती है। राशि और लग्न में बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है, बिल्कुल कंफ्यूजन मत रखिएगा, बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है। लग्न जब भी कहा जाता है तो कुंडली का पहला घर, प्रथम भाव को लग्न कहा जाता है। और चंद्रमा जिस नंबर में होंगे उसको हम लोग कहेंगे आपकी राशि। उदाहरण से समझते हैं। देखिए ये चार्ट है, ये चार्ट में कर्क लगन का चार्ट बनता है। कर्क लगन का चार्ट क्यों बनता है? क्योंकि ऊपर चार नंबर आपको दिखाई दे रहा होगा, लेकिन चंद्रमा जो है वो मान लीजिए नौ नंबर में लिखा हुआ है, तो नौ नंबर में चंद्रमा है लेकिन लगन चार नंबर में है। चंद्रमा कहाँ पर बैठा है? नौ नंबर में। तो जब भी आपको अपनी राशि देखना है तो आपको चंद्रमा देखना होगा किस नंबर में बैठा है। अगर एक नंबर में बैठा है तो मेष, दो में वृषभ, तीन में मिथुन, चार में कर्क, पांच में सिंह, छह में कन्या, सात में तुला, आठ में वृश्चिक, नौ में धनु। तो नौ में बैठा तो धनु हो गया, धनु राशि हो जाएगी। अगर यही दस में बैठता तो मकर, ग्यारह में बैठता तो कुंभ और बारह में बैठता तो मीन राशि कहलाती है। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। ओम नमः शिवाय।